Pitru paksha इस दिन से शुरू होने जा रहे हैं। जानिए श्राद्ध की तिथियां। परिवार के जिन बुजुर्गों का, जिन पूर्वजों का देहांत हो चुका है, उन्हें पितृ मानते हैं। पितर हमारे देवताओं के समान है। व्यक्ति की मृत्यु के बाद जब तक उसका जन्म नहीं हो जाता वो सूक्ष्म लोक में रहता है। मानते हैं कि पितरों का आशीर्वाद सूक्ष्म लोक से परिवार वालों को मिलता है। पितृपक्ष माने पितरों का आशीर्वाद पा, पाने वाला। पितृपक्ष में पितृ धरती पर आकर अपने लोगों पर ध्यान देते हैं, आशीर्वाद देते हैं और उन्हें उनकी सारी समस्याएं दूर करते हैं। इस बार पितृपक्ष की शुरुआत 29 सितंबर शुक्रवार से होने जा रही है और इनका समापन 14 अक्टूबर को होने जा रहा है। पूर्वजों को समर्पित यह विशेष समय आश्विन मास के कृष्ण पक्ष से प्रारंभ होकर अमावस्या तक के 15 दिनों की अवधि पितृपक्ष अर्थात श्राद्ध पक्ष कहलाती है। ये कार्य होते हैं इसमें बिल्कुल वर्जित। मान्यताओं के अनुसार अगर आप पितृपक्ष में कोई नया सामान खरीदते हैं तो उसमें प्रेत का वास होता है। पितृपक्ष में विवाह, सगाई, मुंडन, उपनयन संस्कार आदि जैसे मांगलिक कार्य कर बिल्कुल जो है वह वर्जित होते हैं। श्राद्ध के दौरान किसी भी तरह के नए बिजनेस की शुरुआत करना भी शुभ नहीं माना जाता। इस दौरान क्या खरीद सकते हैं, आइए जान लीजिए इस वीडियो के माध्यम से। पितृपक्ष के समय में नए वस्त्र खरीद खरीदना बिल्कुल इसकी मनाही है, बिल्कुल वर्जित माना गया है। ऐसा इसीलिए क्योंकि पितृपक्ष में वस्त्र का दान पितरों के लिए होता है। इस दौरान अन्न और वस्त्रों का दान देने से पितृ प्रसन्न होते हैं और व्यक्ति को समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। आइए जानते हैं वह कौन सी वस्तुएं हैं जो पितृपक्ष में आप खरीद सकते हैं। पितृपक्ष के दौरान नया मकान, प्लॉट, फ्लैट, नई गाड़ी आदि खरीदा जा सकता है। इसमें कोई मनाही नहीं है। ऐसा माना जाता है कि पितृ आपकी उन्नति पर प्रसन्न होते हैं। ऐसे में आप इन चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं। अगर आपके पिता जिंदा हैं तो आप ये सब काम कर सकते हैं। पितृपक्ष का महत्व भी जान लीजिए। मान्यता है कि पितृपक्ष में श्राद्ध और tarpan करने से पितर प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद प्रदान करते हैं। उनकी कृपा से जीवन में आने वाली कई प्रकार की रुकावटें दूर होती हैं। व्यक्ति को नई तरह की दिक्कतों से मुक्ति मिलती है। श्राद्ध न होने की स्थिति में आत्मा को पूर्ण मुक्ति नहीं मिलती। पितृपक्ष में नियमित रूप से दान पुण्य करने से कुंडली में पितृदोष जो है वह दूर हो जाता है। पितृपक्ष में श्राद्ध और tarpan का खास महत्व है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए नमस्कार।